पुरिदेश में बहुत ही धूम धान से बीजेपी अपना अस्थापना दिवस समारों मना रही है पटना में भी बीजेपी के तमाम आलाकमान नेताओं ने अस्थापना दिवस समारों मनाया और इस मौके पर बीजेपी कोटे से डिप्टी चेप मिनिस्टर और प्रदेश जवाब दिया तेशी आदव ने कहा था कि बिहार में बीजीपी के पास मुखमंत्री का कोई चहरा नहीं है इसलिए वो गाहे बगाहे योगी मॉडल का जिक्र करते रहते हैं इस मसले पर जब सवाल पुछा गया तब तारकसुद प्रशाद ने साफ कह दिया कि एंडिये के त प्रदेश अद्यक्ष ने कह दिया कि जब उत्तर प्रदेश का पिछले दफा विधान सवा चुनाब हुआ था उस वक्त कोई नहीं जानता था कि योग्या जितनात उत्तर प्रदेश के मुखमंत्री होंगे कोई नहीं जानता था कि हर्याना के मुखमंत्री मनुहरलाल खट अलगातार विपक्षी पार्टिव के तरफ से सवाल पूछा जा रहा था कि BGP में कोई भी ऐसा चेहरा नहीं है जो मुख्यमंत्री बनने के लाइक हो जिसके बाद सवाल ने करादा जवाब दिया और ये कहा जो भी केंद्रिय अलाकमान का फैसला होगा वो फैसला लिया पूरे BGP के कारेकरताओं को सम्मोधित किया और ये कहा कि देश और दुनिया में फैले तमाम BGP के कारेकरताओं को मैं बहुत-बहुत शुभकामनाई देता हूं हमारे पास निति है और नियत है और यही एक भारत और सृरिष्ट भारत के सपने को पूरा करेगा उन्हेंने साब कोर पर बीजीपी की उपलदियां में गिनाई और ये कहा उन्हें कहा कश्मीर से कन्या कोमारी कत से कोहिमा तक अब बीजीपी का विस्तार हो चुका है तीन दशक बाद पहली बार ऐसा हुआ है जब राजस्भा में हमारी पार्टी के एक सो सदसे हैं तो बीजीपी लगातार सफलता की और बढ़ रहा है और बीजीपी का हर कारेकरता जो है वो एक भारत स्रेष्ट भारत के सपने को जीता है तो आज अस्थाप्रा दिवस समारों के मौके पर राजधानी पटना में भी बीजीपी के तमाम आलाकमान निताओं ने इसे दुम्धाम से मनाया और इस मौके पर संजजासवाल ने साफ कर दिया कि बीजीपी के तरब से मुकमंत्री का चेहरा कौन होगा ये फैसला के नितिश कुमार ने राज्धभा जाने की मन्षा जाहिर किया की तो वो देश के उपर राश्पती बन जाएंगे एक तरब चरचा ये भी चली कि अगर नितिश कुमार बीखार में मुकमंत्री का पद अगर बीजीपी को देते हैं कहां से ऐसे अभवाहें उड़ जाती हैं और अभी जिपी के तरफ से डिप्टी चिप निश्टर तार्चु प्रशाद ने भी साफ कर दिया है कि नितीश जी जब मुकमंत्री बने इसमें तमाम एंडिये की घटक दलों का फैसला था हम ने नितीश कुमार का नित्तुव स्व कर दिया है कि किसी को नहीं पता था जब 2017 में उपी में विधान सभा चनाफ होगा था लेकिन योगी आधितनात को मुखमंत्री बनाइगा थर्याना में जब विधान सभा चनाफ वा तो मनुहरलाल खटर को मुखमंत्री बनाइग गया वैसे ही बिहार में बीजिपी के और नहीं सजास्वाल ने इंकार किया मतलब अब बीजीपी चाहती है कि बिहार में बीजीपी की तरब से कोई मुखमंत्री का चेहरा होना चाहिए आप दिखते रहें जैसे ही कोई और बड़ी ख़वर आएगी तो हम उससे आपको अपडेट करेंगे बहुत बहुत धन्यवा मुषकार के जड़ एंपर आपको ऑगयाँ attitudes को अन्यवार इंकार किताऺण का मुषके बड़ी खाले के आपको।